Hello friends, good evening and welcome to the Success Kendra. Friends देखिए, आज का जो सेशन है बड़ा ही इंपॉर्टेंट है BPSC TRE 3.0 re-exam 2024 के लिए, यानी कि BPSC teacher 3.0 जो री एग्जाम जून 2024 में होगा फ्रेंड्स, उसके लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट यह सेशन है। और आज इस सेशन में हम लोग जनजातीय और किसान आंदोलन से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को एक ही सेशन में डिस्कस कर लेंगे। देखिए, बीपीएससी का यह फेवरेट टॉपिक है जनजातीय और किसान आंदोलन, और निश्चित रूप से यहाँ से प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को ही मिलेंगे, इसीलिए इसको ध्यानपूर्वक देखिएगा। छोटा सा सेशन है बट बड़ा ही इंपॉर्टेंट होगा आपकी एग्जाम के दृष्टिकोण से, यानी कि BPSC teacher 3.0 re-exam 2024 के दृष्टिकोण से। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसको भी ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा 2024 से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज का हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक बार सभी लोग प्लीज़ जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए और इसका लिंक फटाफट किसी भी एक ग्रुप में जहां कहीं भी आप हैं वहां पर इसको शेयर कर दीजिए। तो चलिए अब हम लोग फ्रेंड्स सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया है कि आज इस सेशन में हम लोग BPSC TRE 3.0 re-exam 2024 के लिए, यानी कि BPSC teacher 3.0 जो री एग्जाम जून 2024 में होगा फ्रेंड्स, उसके लिए जातिगत, जनजातीय, किसान और मजदूर आंदोलन से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण एमसीक्यूज हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उन सभी प्रश्नों को आज हम लोग एक ही सेशन में डिस्कस कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यह बीपीएससी का काफ़ी फेवरेट टॉपिक है और बीपीएससी के द्वारा सभी एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछे ही पूछे जाते हैं, इसीलिए इस सेशन को ध्यानपूर्वक देखिएगा, आपका एक से दो नंबर निश्चित रूप से कंफर्म हो जाएगा। फ्रेंड्स चलिए सेशन अब हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का। एक बार प्लीज़ सभी लोग सेशन को लाइक कर देंगे। चलिए पहला प्रश्न पढ़ेंगे आज के सेशन का, और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं जातिगत, जनजातीय, किसान व मजदूर आंदोलन। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसकी स्थापना ज्योतिबा फुले ने किया था? आंसर सबको कमेंट करना है, और देखिए आंसर कमेंट करने से क्या होगा कि आपका रिवीजन होते चलेगा, ठीक है ना। बताइए निम्नलिखित में से किसकी स्थापना ज्योतिबा फुले ने किया था? तो आपको याद होगा ज्योतिबा फुले जी ने 1873 में, याद रखिएगा 1873 में जो है सत्यशोधक समाज की स्थापना किया था। 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने किया था, ठीक है।
चलिए यहाँ पर देखिए दूसरा प्रश्न इसी से संबंधित है कि वर्ष 1873 ईस्वी में महाराष्ट्र में स्थापित सत्यशोधक समाज का उद्देश्य क्या था। तो देखिए सत्यशोधक समाज की स्थापना अभी मैंने आपको बताया था कि 1873 में हुआ था। इसकी स्थापना ज्योतिबा फुले ने किया था और अब पूछा जा रहा है कि इसका उद्देश्य क्या था। इसी तरह का प्रश्न जो है इस बार BPSC TRE 3.0 जो रद्द हो गया था एग्जाम, उसमें पूछा गया था। देखिए इसी तरह का सेम प्रश्न पूछ लिया गया था। चलिए तो देखिए इसका जो उद्देश्य था सत्यशोधक समाज का, ब्राह्मणवाद का विरोध करना और निम्न जातियों को शिक्षित करके उनका उत्थान करना था। तो यहाँ पर आप देखेंगे ब्राह्मणवाद का विरोध, निम्न जातियों को शिक्षित करके उनका उत्थान करना, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि वर्ष 1888 ईस्वी में अरवीपुरम केरल में किसने अरवीपुरम आंदोलन चलाया था। अब यहाँ पर देखिएगा 1888 ईस्वी में यह आंदोलन चला था, अरवीपुरम आंदोलन, कहाँ पर? तो फ्रेंड्स केरल में, ठीक है ना। यही पूछा जा रहा है कि किसने चलाया था। तो देखिए अरवीपुरम आंदोलन 1888 में, 1888 में शिवरात्रि के दिन, याद रखिएगा शिवरात्रि के दिन, शिवरात्रि के दिन श्री नारायण गुरु के द्वारा चलाया गया था। और उस दिन श्री नारायण गुरु ने एझावा समुदाय पर पारंपरिक रूप से लगाए गए धार्मिक प्रतिबंधों को खारिज कर दिया और अरवीपुरम में शिव की एक मूर्ति की प्रतिष्ठा किया था, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए श्री नारायण गुरु राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद देखिए किसने नारा दिया, मानव के लिए एक धर्म एक जाति व एक ईश्वर, यह नारा जो है किसने दिया था बताइए, राइट आंसर इसका क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये श्री नारायण गुरु हैं, ठीक है ना। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पांचवा प्रश्न आ गया कि बारदोली सत्याग्रह 1928 का नेतृत्व किसने किया है। देखिए फ्रेंड्स BPSC TRE 3.0 re exam 2024 के लिए हमने ढेर सारे वीडियोस कवर किया हुआ है। मैंने आपको मॉडर्न हिस्ट्री का यानी कि Indian national movement for BPSC TRE 3.0 re exam 2024 के लिए 5 से 6 वीडियो कराया हुआ है। 4 घंटे का तो एक महामैराथन सेशन है जिसमें सारे बीपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उसको भी देखिएगा। हर टॉपिक मैंने मॉडर्न हिस्ट्री का कराया, बिहार हिस्ट्री का 3-4 वीडियो कराया हुआ है, बिहार ज्योग्राफी कराया हुआ है मैंने। उसके बाद ज्योग्राफी जितने भी प्रश्न बीपीएससी के द्वारा उन्नीस सौ बानवे से लेकर कब तक पूछे गए हैं उनको कराया हुआ है। पॉलिटिकल साइंस कवर कराया हुआ है, साइंस में मैंने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब कुछ कवर करा दिया है। मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है सबका, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप चैनल पर चले जाइए, BPSC TRE 3.0 re exam 2024 playlist का नाम है, उसमें सभी वीडियोज आपको मिल जाएंगे। चलिए बारदोली सत्याग्रह 1928 का नेतृत्व किसने किया था? तो देखिए बारदोली सत्याग्रह 1928 में हुआ था, इस चीज़ को आप याद रखिएगा, ठीक है ना। गुजरात के किसानों का लगान वृद्धि के विरोध में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने नेतृत्व किया था इस आंदोलन का। तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद देखिए किस वायसराय के शासनकाल में पहला फैक्ट्री अधिनियम पारित हुआ था? पहला कारखाना अधिनियम जिसको बोलेंगे फैक्ट्री अधिनियम पारित हुआ था। चलिए फ्रेंड्स बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। किस वायसराय के काल में जो है पहला फैक्ट्री एक्ट यानी कि आप कह सकते हैं कि कारखाना अधिनियम पारित हुआ था। तो देखिए कारखाना अधिनियम जो था, पहला कारखाना अधिनियम ये अठारह सौ इक्यासी में, अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के समय में जो है पारित किया गया था, लॉर्ड रिपन के समय में, ठीक है ना, याद रखिएगा। और लॉर्ड रिपन के समय में ही आपको याद होगा कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को रद्द किया गया था और इसी के समय में सिविल सेवा में प्रवेश की जो आयु थी उन्नीस वर्ष से बढ़ा करके इक्कीस वर्ष कर दिया गया था। इसने स्थानीय स्वशासन की शुरुआत किया था और इसी के समय पहली बार जो है नियमित जनगणना जो दस वर्ष के अंतराल पर होती है अठारह सौ इक्यासी से शुरू किया गया था। वैसे पहली बार जनगणना अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के समय में हुई थी, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि किस प्रदेश में ब्रिटिश के विरुद्ध बिरसा मुंडा का संचालन रहा था, बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो आपको फ्रेंड्स मुंडा विद्रोह जो है जिसको उलगुलान विद्रोह के नाम से जाना जाता है, आपको याद होगा अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन में पंजाब, छोटा नागपुर, तराई, मणिपुर दिया गया है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा छोटा नागपुर में, ठीक है। चलिए वायकम सत्याग्रह पूछा गया है। वायकम सत्याग्रह उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में हुआ था, कहाँ चलाया गया था? वायकम सत्याग्रह बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में, याद रखिएगा। यह अस्पृश्यता की जो छुआछूत थी इसकी कुप्रथा के विरुद्ध त्रावणकोर यानी कि केरल में चलाया गया था। और देखिए इसके अगर हम बात करते हैं कि इसके नेतृत्व किसने प्रदान किया था, तो इस आंदोलन का नेतृत्व जो है याद रखेंगे टी के माधवन, के केलपन, टी के माधवन का नाम याद रखिएगा, के केलपन। यहाँ पर मैं जो भी डिफिकल्ट नाम है वो लिख दे रहा हूँ, ठीक है ना, के केलपन, ठीक है। उसके बाद के पी केशव मेनन ने किया था। टी के माधवन एक नाम हो गया, दूसरा के केलपम और तीसरा के पी केशव मेनन ने किया था, ठीक है ना। तो इसको याद रखिएगा, आपका केरल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि वर्ष उन्नीस सौ, रुकिए और बड़ा कर देता हूँ, अब आपको और दिख रहा होगा अच्छा से। उन्नीस सौ दो तीन ईस्वी में आरंभ किया गया था श्री नारायण धर्म परिपालनम योगम। यहाँ पर देखिए अंग्रेजी में भी है, श्री नारायण धर्म परिपालनम योगम आंदोलन के प्रणेता कौन थे, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये कौन थे? श्री नारायण गुरु थे। वर्ष 1906 में बम्बई में दलित वर्ग मिशन समाज यानी कि डिप्रेस्ड क्लास मिशन सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? अच्छा ये बात 1906 की की जा रही है, याद रखिएगा 1930 में, 1930 में, 1930 में दलित वर्ग एसोसिएशन की स्थापना भीमराव अंबेडकर ने किया था, ठीक है ना। और 1906 में बम्बई में दलित वर्ग मिशन समाज यानी कि डिप्रेस्ड क्लास मिशन सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? तो इसको याद रखिएगा वी आर शिंदे ने किया था, ठीक है ना। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नानू आसन किसे कहा जाता है? नानू आसन किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स नानू आसन कहा जाता है श्री नारायण गुरु को। देखिए वर्ष 1910 ईस्वी में सतारा में बहुजन समाज की स्थापना किसने किया था? 1910 ईस्वी में सतारा में बहुजन समाज की स्थापना किसने किया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा, बताइए करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? मुकुंदराव पाटिल ने किया था। किसने किया था? मुकुंदराव पाटिल ने किया था, ठीक है ना, मुकुंदराव पाटिल ने किया था, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 1914 ईस्वी में केरल में नायर सर्विस सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? वर्ष 1914 ईस्वी में केरल में नायर सर्विस सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स। सभी लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पद्मनाभ पिल्लई बना लीजिए, ठीक है ना, पद्मनाभ, नाथ नहीं ये नाभ बना लीजिए, पद्मनाभ पिल्लई, ठीक है। मन्नाथु, पूरा नाम है मन्नाथु पद्मनाभ पिल्लई के द्वारा किया गया था, ठीक है। दक्षिण भारत के त्रावणकोर रियासत में कथित सांप्रदायिक मामूली विवादों की प्रतिक्रिया के रूप में किया गया था, ठीक है ना फ्रेंड्स, इसे आप याद रखिएगा। और देखिए गठन के समय के केलपन जो मैंने नाम बताया था वो अध्यक्ष थे और मनाथु पद्मनाभम ये सचिव थे, ठीक है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है हमारा कि अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस ए I T U C का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो देखिए इसके प्रथम अध्यक्ष जो थे ये कौन थे? लाला लाजपत राय थे। कौन थे फ्रेंड्स? लाला लाजपत राय थे। याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं ये प्रश्न बीपीएससी के द्वारा पूछा भी गया है। देखिए अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में मुंडा क्रांति का नेता कौन था? अभी मैंने आपको मुंडा विद्रोह के बारे में बताया है, उलगुलान विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में बिरसा मुंडा के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है ना। तो बिरसा मुंडा यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने किया था? अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता, अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किसने किया था? 1936 में स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने किया था, सॉरी स्वामी सहजानंद सरस्वती जी ने किया था, ठीक है ना, स्वामी सहजानंद सरस्वती जी ने। और प्रथम सत्र की अध्यक्षता इन्होंने ही किया था, स्वामी सहजानंद सरस्वती जी ने। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए भारत में किसान आंदोलन के जनक माने जाते हैं स्वामी सहजानंद सरस्वती जी।
1855 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? 1855-56 संथाल विद्रोह आपको याद होगा। 1855-56 का जो संथाल विद्रोह है फ्रेंड्स वो आपको भली भांति याद होगा, संथाल विद्रोह, ठीक है ना। संथाल विद्रोह वो आपको अच्छे तरीके से याद होगा, 1855-56 का संथाल विद्रोह, सन याद रखिएगा, ठीक है ना, संथाल विद्रोह, क्लियर। चलिए अब यहाँ पर हम लोग ध्यान देंगे। अच्छा, संथाल विद्रोह सिद्धू कानू चांद भैरव के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है। और कमांडर को हराया था किसके, आ, किस कमांडर को? तो यहाँ पर याद रखिएगा राइट आंसर हो जाएगा मेजर बारो को, ठीक है, मेजर बारो। बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी बताइए फटाफट। तो इसकी स्थापना किया गया था 1920 में, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया था, मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया था तो 1899 1900 में मैंने मुंडा विद्रोह आपको बताया था ना, 1899 1900, ठीक है, याद रखिएगा, क्लियर ना। चलिए तो यहाँ पर अठारह सौ पंचानवे दिया गया, लेकिन अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ आप याद रखेंगे। बिरसा मुंडा किसके पक्ष में? तो चलिए बताइएगा इसका राइट आंसर आप लोग कमेंट करिए कि बिरसा मुंडा किसके पक्ष में थे, ठीक है ना। चलिए हो विद्रोह हुआ था, हो विद्रोह, तो देखिए हो विद्रोह जो हुआ था फ्रेंड्स ये कब हुआ था? तो 1820-21 के दौरान हो विद्रोह, ठीक है ना। इस चीज़ को आप याद रखिएगा, 1820-21 के दौरान हो विद्रोह हुआ था। छोटा नागपुर के हो लोगों ने 1820-21 में जबरदस्त यह विद्रोह किया था और यह विद्रोह सिंहभूम के क्षेत्र में हुआ था, ठीक है। इस विद्रोह का मुख्य कारण राजा जगन्नाथ सिंह के द्वारा शोषण तथा उसका अंग्रेज का पिछलूपन होना था, ठीक है ना, इसे भी आप याद रखिएगा। चलिए, और यह विद्रोह अंग्रेजों एवं जमींदारों के शोषण के खिलाफ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1908 के छोटा नागपुर काश्त अधिनियम ने रोक लगाई। 1908 के छोटा नागपुर काश्त अधिनियम ने रोक लगाई। तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बैठ बेगारी पर, ठीक है ना। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है कि मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विरोध करने वाली जनजाति का नाम बताइए। मानव बलि प्रथा का निषेध के कारण, ठीक है ना, अंग्रेजों के विरुद्ध विरोध करने वाली जनजाति का नाम बताइए। तो फ्रेंड्स यह जनजाति कौन सी है? तो यह जनजाति जो है यह खोंड जनजाति है। कौन सी जनजाति है? खोंड जनजाति है, ठीक है ना, इसे आप याद रखिएगा, खोंड जनजाति, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे हम लोग। अगला प्रश्न है हमारा कि कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? तो फ्रेंड्स ये एम एन रॉय थे, ठीक है ना, M N Roy right answer हो जाएगा। बीपीएससी का ही प्रश्न है। देखिए किसके द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार की मांग की प्रस्तुति के कारण 1899 में तिरुनेलवेली में भयंकर दंगे हुए थे। देखिए बीपीएससी का प्रश्न है, किसके द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार की मांग की प्रस्तुति के कारण 1899 में तिरुनेलवेली में भयंकर दंगे हुए थे? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये आपका नडार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, नडार।
चलिए, महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित किया था? महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित किया था? बताइए, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? महाराष्ट्र में राइट आंसर इसका हो जाएगा वासुदेव बलवंत फड़के ने किया था महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था की स्थापना, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि अवध में एक्का आंदोलन का उद्देश्य क्या था? अवध में एक्का आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो एक्का आंदोलन का उद्देश्य जो था ये सरकार को लगान देना बंद करना था, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि नाई धोबी बंद सामाजिक बहिष्कार का एक रूप था जो 1919 में, बताइए इसमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं। नाई धोबी बंद सामाजिक बहिष्कार का एक रूप था जो 1919 में किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था, ठीक है ना। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह, तो फ्रेंड्स ये हुआ था 1820-21 में, ठीक है ना। 1820 यहाँ पर दिया गया है छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखिएगा, छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है कि गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा हुआ था? तो फ्रेंड्स ये तीन कटिया पद्धति से, जो वहाँ पर नील के किसान थे उनको 20 कट्ठा में 3 कट्ठा पर नील की खेती करना अनिवार्य होता था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि उलगुलान, जिसको कि महाविद्रोह भी कहा जाता है, किससे जुड़ा था? उलगुलान, तो फ्रेंड्स मैंने बताया था राइट आंसर यहाँ पर बिरसा मुंडा हो जाएगा, ठीक है ना। उलगुलान विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ, जिसको कि मुंडा विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। Option number D correct answer हो जाएगा। चलिए खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ था? खैरवार आदिवासी आंदोलन बताइए। तो देखिए खैरवार आदिवासी आंदोलन जो हुआ था ये अठारह सौ चौहत्तर में हुआ था। और देखिए इसके जो अ, अगर हम बात करें नेता कौन थे तो भागीरथ मांझी थे। भागीरथ मांझी आप याद रखिएगा। मोपला आंदोलन उन्नीस सौ इक्कीस में कहाँ हुआ था? 1921 में मोपला आंदोलन हुआ था। तो मोपला याद रखिएगा ये हुआ था कहाँ पर फ्रेंड्स बताइए? तो केरल में मालाबार तट पर, ठीक है ना। देखिए गुलामगिरी के लेखक कौन था? गुलामगिरी यह पुस्तक लिखा है किसने? Important question है। गुलामगिरी को लिखा है किसने? तो फ्रेंड्स ज्योतिबा फुले ने लिखा है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था। पागलपंथी विद्रोह बताइए, पागलपंथी विद्रोह, तो फ्रेंड्स ये हुआ था आपका असम में पागलपंथी विद्रोह, ठीक है ना। 1825 से 27 के दरमियान हुआ था पागलपंथी विद्रोह, याद रखिएगा 1825 से 27 के दरमियान, ठीक है ना। 2825 में करम शाह के उत-, जो उत्तराधिकारी पुत्र टीपू था उसी ने जमींदारों के अत्याचार के खिलाफ, खिलाफ जो है यह विद्रोह किया था। तो यहाँ पर देखिएगा राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा बताइए।
करेक्ट आंसर बताइए, पागलपंथी विद्रोह क्या था? वस्तुतः एक विद्रोह था किसका? तो फ्रेंड्स यह गारो का, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे हम लोग। अग, अगला प्रश्न हमारा थर्टी सिक्स नंबर, कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई? कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई थी? तो यह घटना जो थी यह भील विद्रोह थी, भील विद्रोह, ठीक है ना। भील विद्रोह जो है ये घटना महाराष्ट्र की है, भील विद्रोह, ठीक है, याद रखिएगा, पश्चिमी घाट महाराष्ट्र में, और इसके जो संबंधित नेता थे ये सेवाराम थे। चलिए देखिए, नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियट के संपादक कौन थे? नील आंदोलन का बताएंगे। तो फ्रेंड्स ये थे आपके हरिश्चंद्र मुखर्जी, ठीक है ना, हरिश्चंद्र मुखर्जी। 1930 के दशक के विभिन्न भागों में भिन्न भिन्न नेताओं के द्वारा किसान आंदोलन चलाए गए थे, उनके प्रभाव क्षेत्रों को सुमिलित कीजिए। स्वामी सहजानंद सरस्वती दिया गया है, ठीक है, बताइए। तो ये आपका हो जाएगा बिहार में, ठीक है, यानी कि चार राइट आंसर हो जाएगा। खान अब्दुल गफ्फार खान, तो खान अब्दुल गफ्फार खान का आपका उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, ठीक है, तो ये तीन हो जाएगा, यानी कि देखिए सीधे ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी आपको दिख रहा हुआ, ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। स्वामी रामानंद हैदराबाद और अब्दुल हमीद खान ये दक्षिणी असम, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि कानपुर से प्रकाशित किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया आंदोलन के आंदोलन को समूचे भारत में चर्चा का विषय बना दिया था। कानपुर से प्रकाशित किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया आंदोलन को समूचे भारत में चर्चा का विषय बना दिया था? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रताप, ठीक है ना। देखिए 1925 में देखिए मद्रास में आत्मसम्मान आंदोलन चलाने वाले ई वी रामास्वामी नायकर का लोकप्रिय नाम क्या? अच्छा, आत्मसम्मान आंदोलन याद रखिएगा, ई वी रामास्वामी, ठीक है ना, और ई वी रामास्वामी नायकर लोकप्रिय नाम उनका पूछा गया है। तो फ्रेंड्स ये इनका नाम पेरियार होगा, ठीक है। चलिए जस्टिस पार्टी आंदोलन मद्रास के नेता संबंधित कौन नहीं है इससे? जस्टिस पार्टी आंदोलन मद्रास से कौन संबंधित नहीं है? जस्टिस पार्टी आंदोलन, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ज्योतिबा फुले हो जाएगा। बाकी देखिए C N Mudaliar, T M Naicker और पी त्यागराजन चेट्टी ये संबंधित है, ज्योतिबा फुले नहीं है। द्रविड़ कड़गम यानी कि द्रविड़ मुनेत्र कड़गम डीएमके के संस्थापक कौन है बताएंगे। तो फ्रेंड्स ये आपका हो जाएगा अन्नादुरई, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलान करना है। देखिए दलित वर्ग मिशन समाज 1906, तो मैंने अभी आपको बताया भी था इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा we are Shinde, Bahujan Samaj 1910 Mukundrao Patil, दलित वर्ग कल्याण संस्थान 1924 बी आर अंबेडकर, अखिल भारतीय अस्पृश्यता निवारण संघ 1932 हरिजन सेवक संघ महात्मा गांधी जी का है। तो बिल्कुल ये क्रम से दिया गया है, ठीक है ना। चलिए तो राइट आंसर यहाँ पर देख सकते हैं एक दो तीन चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अक्टूबर 1920 में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना के लिए ताशकंद में एकत्र हुए भारतीय के समूह के मुखिया कौन थे?
बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए आंसर कमेंट करिए सभी लोग। तो ये एम एन रॉय थे, ठीक है ना। निम्न में से कौन फरवरी 1918 में स्थापित यूपी किसान सभा की स्थापना से संबद्ध नहीं था? 1918 में स्थापित यूपी किसान सभा की स्थापना से संबद्ध नहीं था, तो इसमें से कौन सा नहीं था? तो फ्रेंड्स जवाहरलाल नेहरू, ठीक है ना। बाकी देखिए इंदिरा नारायण द्विवेदी, गौरी शंकर मिश्र और मदन मोहन मालवीय संबंधित है। देखिए निम्न युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? आंदोलन है एक तरफ, सत्याग्रह है और उससे संबंधित व्यक्ति है। चंपारण सत्याग्रह महात्मा गांधी बिल्कुल सही सुमेलित है, ठीक है ना। और खेड़ा सत्याग्रह वल्लभ भाई पटेल बिल्कुल ये सही सुमेलित है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक और तीन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये वाला गलत दिया गया है। देखिए वर्ष सत्रह सौ पैंसठ में दीवानी प्रथा की प्रथा किए जाने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले निम्नलिखित में से किस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आए? बताइए। 47 नंबर है क्वेश्चन। सत्रह सौ पैंसठ में दीवानी प्रथा किए जाने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले निम्नलिखित में से किस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आए? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका खासी जनजाति, ठीक है। देखिए कथन है अब और उसका रीजन दिया गया। देखिए 1930 के दशक के आरंभ में भारतीय राष्ट्रवादी लहर में श्रमिक मजदूर भागीदारी का प्रभाव कम था। कारण है कि श्रमिक नेता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की विचारधारा को बुर्जुआ और प्रतिक्रियावादी समझते थे। यहाँ से आंसर बताना है आपको चुन करके। बताइए इसका राइट आंसर फ्रेंड्स क्या होगा? देखिए कारण तो कथन भी सही है और कारण भी सही है, और यहाँ पर देख रहे हैं ये आपका आर जो है ना, रीजन जो है ना, कारण है, ये बिल्कुल इसका कथन का सही स्पष्टीकरण कर रहा है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करिए और देखिए इन घटनाओं का सही कालानुक्रम आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा नील विद्रोह, ठीक है, नील विद्रोह दिया गया है। सबसे पहले मैं आपको क्रम बताता हूँ। देखिए इसका जो क्रम होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, दो चार एक तीन, दो चार एक तीन, ठीक है ना, दो चार एक तीन, ठीक है। चलिए संथाल विद्रोह आपको पता है ना, संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन में, ठीक है, संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन आपको याद होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नील नील विद्रोह है, उसके बाद आपका नहीं, संथाल विद्रोह के बाद आपका सिपाही विद्रोह है, उसके बाद आपका नील विद्रोह है और फिर दक्कन दंगा है। चलिए मिलान कर रहे हैं मोपला विद्रोह, तो ये आपका केरल हो जाएगा। पाबना विद्रोह, पाबना विद्रोह बताइए, मिलान करना है पाबना विद्रोह, तो पाबना विद्रोह आपका हो जाएगा यहाँ पर बंगाल एक्का आंदोलन, एक्का आंदोलन हो जाएगा अवध में, और बिरसा मुंडा विद्रोह बिहार में, ठीक है ना। अब झारखंड हो गया भले, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि बी आर अंबेडकर ने किन किन संस्थाओं की स्थापना किया है। तो यहाँ पर आप ध्यान से पढ़ेंगे, देखिए बी आर भीमराव अंबेडकर जी ने इनमें से जितने भी संस्थाएं हैं सभी की स्थापना किया है। अनुसूचित जातीय संघ 1942, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी यानी कि स्वतंत्र श्रमिक पार्टी 1936, अखिल भारतीय दलित वर्ग एसोसिएशन, ठीक है, उसके बाद आपका दलित वर्ग कल्याण संस्थान, तो इनमें से सभी हो जाएगा एक दो तीन चार। चलिए, भील सेवा मंडल 1922 की स्थापना किसने किया है? भील सेवा मंडल, तो फ्रेंड्स इसकी स्थापना किसने किया है? तो अमृतलाल विट्ठल दास ने किया है, ठीक है ना, अमृतलाल विट्ठल दास ने किया है, ठीक है। ठक्कर बापा के नाम से ही लोकप्रिय थे, ये चीज़ याद रखिएगा, और भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता थे और जिन्होंने भारत में गुजरात राज्य के आदिवासी लोगों के उत्थान के लिए काम किया था, और 1922 में इन्होंने ही भील सेवा मंडल की स्थापना किया था, ठीक है। चलिए, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम कब पारित हुआ था? अस्पृश्यता अपराध अधिनियम जो है ये पारित कब हुआ था? तो फ्रेंड्स ये पारित हुआ था 1955 में। आधुनिक युग का मनु किसे कहा जाता है? आधुनिक युग का मनु कहा जाता है किसको? तो भीमराव अंबेडकर जी को कहा जाता है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि महाराष्ट्र में एक महार परिवार से संबंध रखने वाले भीम भीमराव अंबेडकर का जन्म वस्तुतः कहाँ हुआ था, जहाँ उनके पिताजी रामजी मालोजी सूबेदार मेजर के पद पर कार्यरत थे? बताइए। तो फ्रेंड्स इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश महू छावनी, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए भीमराव अंबेडकर की पढ़ाई लिखाई में किसने बड़ा सहयोग दिया था? तो बड़ौदा के महाराज ने। बी आर भीमराव अंबेडकर के संदर्भ में क्या सही है? यहाँ पर देखिए सही पूछा गया है और यहाँ से आंसर आपको बताना है। सभी ऑप्शन को पढ़िए, मतलब सभी कथन को पढ़िए और इसका राइट आंसर बताइए। देखिए यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा एक दो तीन चार, सभी सही दिए गए हैं, ठीक है, सभी के सभी सही दिए गए हैं। आप एक बार पढ़ करके देख लीजिए सारे सारे के सारे, ठीक है। पार्वती मंदिर सत्याग्रह और कालाराम मंदिर सत्याग्रह इन्होंने चलाया था, ये सारे के सारे सही दिए गए। ऑप्शन सी राइट आंसर इसका होगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सितंबर 1932 में जो पूना समझौता हुआ था, पूना पैक्ट हुआ था, महात्मा गांधी और किन के मध्य हुआ था? पूना पैक्ट याद रखिएगा फ्रेंड्स, आपका 1932 में पूना पैक्ट हुआ था, ठीक है ना। पूना पैक्ट कब हुआ था? तो 1932 में पूना पैक्ट हुआ था, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। 1932 में पूना पैक्ट हुआ था, ठीक है। चलिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के मध्य में हुआ था। भीमराव अंबेडकर के संबंध में क्या सही है, इसमें से क्या सही है, इसी प्रकार से नीचे कोट में से आंसर चुन करके आपको बताना है। बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा? तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, एक दो तीन चार सारे के सारे सही हैं, ठीक है, सारे के सारे यहाँ पर सही हैं। इस चीज़ को आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मंदिर प्रवेश आंदोलन निम्न जातियों के लिए मंदिरों में प्रवेश की अनुमति दिलाने का आंदोलन नहीं था? नहीं पूछा गया है, बताइए इसमें से कौन सा नहीं था? तो ये आपका बारदोली सत्याग्रह नहीं था। बाकी वाइकम सत्याग्रह मैंने बताया था, अस्पृश्यता के खिलाफ था। कालाराम मंदिर सत्याग्रह अभी मैंने आपको बताया था भीमराव अंबेडकर जी से, और केरल का गुरुवायूर सत्याग्रह, ये सभी था। गुजरात का बारदोली सत्याग्रह नहीं था, ठीक है ना, बारदोली नहीं था, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, बारदोली नहीं था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सुमेलित करना है, कोल विद्रोह, छोटा नागपुर कोल विद्रोह, ठीक है ना, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। कोल विद्रोह आपका 1831-32, यहाँ बना भी सकते हैं 1831-32। उसके बाद देखिए रामोसी विद्रोह, भूमिज विद्रोह 1832-33, संथाल विद्रोह 1855। संथाल विद्रोह मैंने बताया था सिद्धू कानू, ठीक है ना। उसके बाद देखिए भूमिज विद्रोह अगर पूछा जाएगा तो क्या होगा, तो भूमिज विद्रोह आपका हो जाएगा, आ, इसमें से एक मिनट रुकिए, इसका आंसर मैं पहले बताता हूँ। कोल विद्रोह, कोल विद्रोह 1831-32, ठीक है, छोटा नागपुर क्षेत्र में एक बड़ा विद्रोह था, कोल जनजाति के लोग थे इसमें सम्मिलित, ठीक है, और इसका आंसर हो जाएगा आपका बुद्ध भगत, ठीक है। रामोसी 1822-29, रामोसी विद्रोह, ठीक है, याद रखिएगा आपका महाराष्ट्र पश्चिमी घाट, ठीक है, चीतर सिंह के नेतृत्व में, क्लियर। भूमिज विद्रोह 1832-33 गंगा नारायण, और संथाल विद्रोह सिद्धू कानू, ठीक है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा इसका। ये सब याद रखेंगे, इसी तरह से प्रश्न पूछता है। संथाल विद्रोह सिद्धू कानू, मुंडा विद्रोह बिरसा मुंडा, ताना भगत आंदोलन 1914-15 में ताना भगत, ठीक है, जात्रा भगत और अन्य, और रंपा विद्रोह आपका अलीरू सीताराम काजू रंपा विद्रोह। रंपा विद्रोह फ्रेंड्स याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है रंपा विद्रोह, ठीक है, रंपा विद्रोह। चलिए अब आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, तो ऑप्शन ए यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए 63 नंबर क्वेश्चन है, फिर इसी प्रकार से सुमेलित करना है। अहोम विद्रोह गोमधर कुंवर, अहोम विद्रोह, ठीक है, अहोम विद्रोह आपका गोमधर कुंवर, याद रखिएगा, असम में हुआ था। और खासी विद्रोह आपका तिरुत सिंह, उसके बाद देखिए काछा नागा विद्रोह शंभुदेन और जेलियांग सांग आंदोलन, ये आपका रानी गॉडिन लियो, ठीक है। तो ये बिल्कुल क्रम से है सारे, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा इसका। चलो उसके बाद देखिएगा कि जेलियासांग जो था, जेलियांग सांग आंदोलन मणिपुर में हुआ था, नेतृत्व करने वाली जो गोंडलियो थी उनको किसने नागाओं की रानी की उपाधि दिया था? तो फ्रेंड्स ये सरदार सॉरी जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था। बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में किस विद्रोह का कथा को आधारभूमि बनाया है? तो फ्रेंड्स ये आपका कौन सा सन्यासी विद्रोह है ना, सन्यासी विद्रोह। चलो उसके बाद देखिएगा सुमेलित करना है फिर से, फकीर विद्रोह, बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स, मिलान करना है आपको, पहले हम लोग मिलान कर लेंगे। चलिए तो ये आपका मजनू शाह और चिराग अली शाह, रंगपुर विद्रोह आपका नूरुद्दीन और धीरज नारायण, पॉलीगरों का विद्रोह आपका वीर पंडित काटावामना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है पॉलीगरों का विद्रोह। पागलपंथी विद्रोह आपका टीपू, मैंने बताया था, ठीक है, पागलपंथी विद्रोह, ठीक है। चलिए और एक अभी मैंने आपको बताया था ना कि भील सेवा मंडल की स्थापना, तो ये अमृतलाल विठल जो थे जिनको ठक्कर बापा के नाम से जाना जाता है, उन्होंने किया था, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन ए राइट आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि नील विद्रोह, दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास, ठीक है फ्रेंड्स। कुका आंदोलन ये आपका पंजाब में, पावना विद्रोह ईशान चंद्र राय और शंभूपाल, और ताना भगत आंदोलन जात्रा भगत, ठीक है, ताना भगत आंदोलन, तो याद रखिएगा। तो इस तरह से इसका right answer option number A हो जाएगा। क्लियर। चलिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा। चलो उसके बाद देख लीजिएगा कि अठारह सौ छत्तीस साल इसके दौरान मालाबार में यहाँ पर देखिए हिंदू जमींदारों के विरुद्ध मोपिलाओं के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? मोपिलो या मोपिलाओ यानी कि मुस्लिम किसानों के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था सैयद अली और उनका पुत्र फजल अली ने। दक्कन के दंगे यानी कि दक्कन उपद्रव जो कि साहूकारों के शोषण के विरुद्ध किसानों के असंतोष की अभिव्यक्त थे, कब आरंभ हुआ था? कब आरंभ हुआ था? तो फ्रेंड्स ये आरंभ हुआ था कब? तो 1875 में। उसके बाद देखिए महाराष्ट्र में वासुदेव फलवंत फड़के का विद्रोह कब हुआ था? महाराष्ट्र में, ठीक है, रामोसी कृषक जत्था आपको याद होगा। बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा? तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अठारह में। विशुद्ध देखिए गांधीवादी तरीके से लड़ा गया पहला आदिवासी अहिंसक विद्रोह कौन सा था? विशुद्ध गांधीवादी तरीके से। तो फ्रेंड्स ये आपका ताना भगत आंदोलन था, ठीक है ना। कौन सा था? ताना भगत आंदोलन था, याद रखिएगा ताना भगत आंदोलन था, ठीक है। ताना भगत आंदोलन 1914 में शुरू हुआ था और 1919 में ये समाप्त हुआ था। जात्रा भगत तुरिया भगत के द्वारा शुरू किया गया था। तुरिया भगत का भी नाम याद रखना है, तुरिया भगत। चलिए महात्मा गांधी के नेतृत्व में चलाया गया चंपारण का नील सत्याग्रह क्या था? तो नील उत्पाद कृषकों द्वारा तिनकठिया प्रथा के विरुद्ध, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखिए महात्मा गांधी को नील उत्पादक किसानों की दुर्दशा को देखने हेतु चंपारण आने का आमंत्रण किसने दिया था? तो ये राजकुमार शुक्ल थे। 1918 में गुजरात के खेड़ा सत्याग्रह से संबंध नेता कौन से थे? खेड़ा सत्याग्रह से। तो खेड़ा सत्याग्रह से थे आपके महात्मा गांधी, सरदार पटेल और इंदुलाल याज्ञिक, यानी कि एक दो तीन राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिए उत्तर प्रदेश किसान सभा का गठन, बताइए राइट आंसर, मिलान करना है, मिलान करके इसका आंसर आपको बताना है। तो आपका 1918, ठीक है, प्रतापगढ़ जिले में औध किसान सभा का गठन हुआ था। 1920 में प्रतापगढ़ जिले में नाई धोबी बंद आंदोलन भी हुआ था। हरदोई बहराइच सीतापुर जिले में एका आंदोलन 1921-22, ये सब आप याद रखिएगा, ठीक है ना। प्रतापगढ़ जिले में अवध किसान आंदोलन, नाई धोबी बंद आंदोलन, हरदोई बहराइच सीतापुर जिले में एका आंदोलन, ठीक है ना। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा इसका। देखिए अखिल भारतीय किसान सभा का गठन तो मैंने बताया था स्वामी सहजानंद सरस्वती जी ने किया था 1936 में। कौन आंदोलन कृषि जन असंतोष से आरंभ हुआ और असहयोग खिलाफत आंदोलन के आकस्मिक स्थगन के प्रतिक्रिया स्वरूप सांप्रदायिक राजनीति रूप धारण कर लिया, बताइए।
तो फ्रेंड्स ये मोपला आंदोलन था, ठीक है। चलिए 1921 में केरल के मालाबार क्षेत्र में आरंभ हुए मोपला आंदोलन को समर्थन मिला था। किसका किसका समर्थन मिला था ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स इसका समर्थन इन तीनों को मिला था, महात्मा गांधी का भी, शौकत अली का भी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का भी, ठीक है। मोपला विद्रोह के नेता कौन थे? मोपला विद्रोह के नेता बताइए। 1921 में मोपला विद्रोह आपको याद भी है, अली मुसलियार थे, ठीक है। गुजरात के बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व सरदार पटेल ने किया था ना, अभी मैंने आपको बताया था किसने किया था, सरदार पटेल ने भी किया था और मेहता बंधु भी दिया गया है। यहाँ पर ए और बी इसका दोनों आंसर दिया गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि सुमिलित करना है तेलंगाना आंदोलन और उसके बाद पुन्नप्रा वायलर आंदोलन, तेभागा आंदोलन, ठीक है, मिलान करके इसका आंसर बताइए। तो ये आंध्र प्रदेश में और ये आंदोलन त्रावणकोर में और ये आंदोलन तेभागा बंगाल में, ये त्रावणकोर केरल वगैरह में। तो ऑप्शन ए राइट आंसर इसका हो जाएगा। किस आंदोलन के दौरान सबसे बड़ा कृषक छापामार युद्ध देखने को मिला, बताइए किस आंदोलन के दौरान? तो फ्रेंड्स यह आंदोलन था आपका तेलंगाना आंदोलन। तेलंगाना आंदोलन याद रखिएगा आंध्र प्रदेश में हुआ था, 1946 में यह हुआ था। तेलंगाना आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये सुंदर राय या सुंदर रैया, सुंदर राय भी आपको मिलेगा इस तरह से, सुंदर राय, ठीक है ना, सुंदर राय, तो और डोडी कुमारैया, तो ये और भी दोनों हो जाएगा। तेभागा आंदोलन पूछा गया है, तेभागा आंदोलन तो ये बंगाल में हुआ था, ठीक है। कंपाराम सिंह और भवन सिंह इसके नेता थे 1946 में तेभागा आंदोलन, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, वहाँ पर जोतदारों के विरुद्ध जो बटाईदार थे उनका आंदोलन था। क्लियर। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और एक फ़कीर विद्रोह था, आगे मिलेगा, एक पाइका विद्रोह था, ये भी मैं आपको बता दूंगा। देखिए मिलान करना है नील आयोग का गठन, तो फ्रेंड्स ये आपका 1860 बंगाल टेनेंसी एक्ट पारित हुआ था 1885 में, और आपका ये डफरिन के समय में, लॉर्ड डफरिन का दक्कन कृषक राहत अधिनियम अठारह सौ उन्यासी, अवध लगान अधिनियम 1921। तो बिल्कुल ये क्रम से है। चलिए किस कृषक विद्रोह के नेताओं ने यह नारा दिया, हम महारानी और सिर्फ महारानी की रैयत होना चाहते थे? तो फ्रेंड्स ये दिया था पावना विद्रोह में, ठीक है ना, पावना विद्रोह। चलिए किस आंदोलन के दौरान आंदोलनकर्मियों ने तिभागा चाई यानी कि हम दो तिहाई चाहते हैं का नारा दिया, तिभागा चाई। तो फ्रेंड्स ये तेभागा आंदोलन था। तेभागा आंदोलन मैंने बताया था बंगाल में, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत के पहले मजदूर संघ बम्बई मिल हैंड्स एसोसिएशन की स्थापना किसने किया था, बताएंगे। इसका राइट आंसर फ्रेंड्स क्या होगा, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, सभी लोग कमेंट करके बताइए। तो friends right answer Narayan Medhaji Lokhande ने किया था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का आधुनिक ढंग का प्रथम मजदूर संघ था।
इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो ये आपका मद्रास लेबर यूनियन है। देखिए मद्रास लेबर यूनियन 1918 की स्थापना किसने किया था? यहाँ पर सब कुछ जो भी मैं एक्सप्लेनेशन बताऊंगा ना वो सारे प्रश्न के रूप में यहाँ पर हैं। चलिए बीपी वाडिया ने किया था, ठीक है। अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस यानी कि All India Trade Union Congress AITUC, इसका स्थापना 1920 में किसने किया था? तो इसकी स्थापना किया था M N Joshi, N M Joshi ने, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि 92 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किसने Ahmedabad textile labour union association 1918 की स्थापना किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था महात्मा गांधी जी ने, ठीक है। देखिए भारतीय व्यापार संघ फिर वही है आपका national Indian National Trade Union Congress, ये N I N T U C है। इसकी स्थापना पूछा गया किसने किया था? तो इसकी स्थापना वल्लभ भाई पटेल ने किया था, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद देखिए 1908 में बाल गंगाधर तिलक को जेल की सजा दिए जाने पर कहाँ के मजदूरों ने भारत की पहली राजनीतिक हड़ताल किया था? तो फ्रेंड्स ये बम्बई के। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न हमारा कि पहली बार किस कारखाना अधिनियम में बच्चों की सुरक्षा के उपाय के प्रावधान किए गए? तो फ्रेंड्स ये आपका अठारह सौ इक्यासी का जो लॉर्ड रिपन के समय में कारखाना एक्ट आया था उसी में पहली बार किस कारखाना अधिनियम के तहत महिला मजदूरों की सुरक्षा सुनिश्चित किया गया था? तो ये भी किया गया था आपका अठारह सौ इक्यानवे में, ठीक है ना। Option number B right answer हो जाएगा इसका, अठारह सौ इक्यानवे में, याद रखिएगा। उसके बाद देखिएगा कि भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन के जन्मदाता कौन थे? भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन के जन्मदाता तो एन एम जोशी थे। और उन्नीस सौ उनतीस में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस में पहली बार विभाजन हुआ था और उस समय ए यू टी यू सी के अध्यक्ष कौन थे? ए I T U C के, ठीक है ना, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष उस समय थे जवाहरलाल नेहरू। देखिए भारत के मजदूर आंदोलन से संबद्ध नेता कौन थे? तो फ्रेंड्स आपका इसमें से सभी थे ना, आपका N M Joshi, M N Roy, N M Lokhande और बी पी वाडिया, एक दो तीन चार राइट आंसर हो जाएगा। ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय था, तो फ्रेंड्स ये आपका 1926 से उनचालीस के क्रम में। बिरसा मुंडा का कार्यक्षेत्र कौन सा था? तो रांची यहाँ पर आंसर होगा। अखिल भारतीय किसान सभा सर्वप्रथम कहाँ आयोजित की गई थी? तो फ्रेंड्स ये आयोजित की गई थी आपका लखनऊ में 1936 में। ब्रिटिश भारत के इतिहास में निम्न घटनाओं पर विचार करिए और यहाँ पर आपको सबसे पहली घटना से प्रारंभ करते हुए कालानुक्रम के रूप में इसको व्यवस्थित करना है। तो बिल्कुल ये सन्यासी और फ़कीर विद्रोह जो था बिल्कुल क्रम से है। सबसे पहले ये सन्यासी विद्रोह केना सरकार और दीर्जी नारायण के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल क्रम से दिया गया, एक दो, उसके बाद संथाल, उसके बाद नील, फिर बिरसा मुंडा का विद्रोह। संथाल अठारह सौ पचपन छप्पन, ठीक है ना। तो यहाँ पर राइट आंसर एक दो तीन चार राइट आंसर हो जाएगा। देखिए निम्नलिखित कथन पर विचार करिए और कौन सा कथन इसमें से सही है ये आपको बताने हैं। चलिए बताएंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स इसमें से अगर हम बात करते हैं कि एम एन लोखंडे ब्रिटिश भारत में मजदूर आंदोलन संगठित करने के अग्रगामी थे, तो यही ऑप्शन दो जो है इसमें सही दिया गया है, ठीक है ना, केवल दो, केवल दो यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग अगला प्रश्न कर लेंगे कि खेड़ा के किसानों के पक्ष में महात्मा गांधी के सत्याग्रह संबंधित संगठित करने का जो है कारण यहाँ पर पूछा गया है कि कारण क्या था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, केवल एक यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा, केवल एक। अकाल पड़ने के बावजूद प्रशासन ने भू राजस्व की उगाही स्थगित नहीं किया था, इसीलिए, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत में उन्नीसवीं शताब्दी, देखिए भारत में उन्नीसवीं शताब्दी के यानी कि उन्नीसवीं सदी के जनजातीय विद्रोह के लिए निम्नलिखित में से कौन से तत्व ने साझा कारण मुहैया किया, बताइए। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका जनजातीय समुदाय की प्राचीन भूमि संबंधी व्यवस्था का संपूर्ण विदारण। देखिए भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंध रहा था किनका, तो ये था आपका वीवी गिरी। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि उनकी कुशल संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन के दौरान दिया गया था? तो फ्रेंड्स ये बारदोली सत्याग्रह के समय में इनको दिया गया था। देखिए ब्रिटिश सरकार द्वारा दामिने को यानी कि पर्वत का आंचल का निर्माण निम्नलिखित में से किस समुदाय को बसाने के लिए किया गया था? तो फ्रेंड्स ये संथाल राइट आंसर हो जाएगा इसका। देखिए ब्रिटिश उपनिवेशवासियों के शासन के दौरान भारत के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में खूंटकुटी, ठीक है ना, पट्टा प्रचलित था? खूंटकटी भूधृति यानी कि पट्टा प्रचलित था। तो फ्रेंड्स ये छोटा नागपुर में था। तो ये 110 प्रश्न थे फ्रेंड्स, मैंने आपको कवर करा दिया है, सारे Important Question कवर हो गए हैं। सेशन को लाइक कर दीजिए और इसको प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा।